दोस्तों उडिसा स्टेर में एक बहुत ही खतरनाग एक्सिडेंट हुआ है जिससे सैक्रो लोगों की मौध हो गए तीन ट्रेन्स एक के बाद एक टकराती गें और उस जगा पर कयामत का मनजर दिखा एक मालगाड़ी और दो एक्स्प्रेस ट्रेन में भयानक डकर हुए जब तीन ट्रेन्स टकराएं तो मौध का ऐसा तांडो मचा कि देखने वाले सन रहे गए आधे किलोमीटर्स के लाके में सिफ ट्रेन के टूटे हुए डिब्बे और मौध का मनजर दिखा दरसल पट्री पर एक मालगाड़ी खड़ी थी उसके बाद पीछे से एक सूपरफास ट्रेन आती है और मालगाड़ी को टकर मारती है और उसके बाद कुछी देर में दूसी सूपरफास ट्रेन आती है फिर मालगाड़ी और पहली सूपरफास ट्रेन से टकरा जाती है उसके बाद चारों तरब सिर्फ चीक और पुकार थी और मौत का सन्नाट अचाया हुआ था। दोस्तों ट्रेन्स के ये टकर इतनी खतरनाक थी कि जो ट्रेन की पटरी होती है वो ट्रेन की मोटी चेसिस और फ्लोर फार का छस से बाहर निकल गए। जब इतने मजबूत लोहे और इस्टील की ये हालत हो गए तो उसके आगे इंसान की क्या उकार। ट्रेन के डिब्बों के पर खच्चे उड़ गए। इन ट्रेन्स का टकराव इतना तेज था कि एक बोगी दूसरे बोगी पर चड़ देए या एक दूसरे में घुज गए। तभी बोगिया पूरी त तो पता ही होगी कि ट्रेन के पईये कितने भारी होती है। लेकिन वो पईये छटक कर दूर जागी रहे थे क्यूंकि टकराव इतना तेज थे। बताया जा रहा है कि ट्रेन में 3500 लोगों को जो डेटा बताया गया है वो रिजर्वेशन के इसाब से। लेकिन ये तो आपक चालूवाले डिब्वे होती हैं, जिन में 75-75 सीट्स होती हीं लेकिन पैसंजर्स 200 यह उससे जादा भर जाती है। जरा सोच कर देखी कि जब हम किसी एक का एक्सिडेंट देखते या सुनते हैं तो हमारी रूकाब जाती है तो सोच यह जहां सैक्डो लोग मौत के मूँ में समा गये वहां का मंजर कैसा रहा होगा सोचने भर से दिमाग थर रहा जाता है मैं उन आज पासे गाउंवालों का दाद देना चाहूंगा जिनोंने एक्सिडेंट के दोरान मदद की वहां के लोग घायलों को खुन देने के लिए और स्पीटल्स में राध भर लाइन लगाये खड़े थी अब हम किसी को गलत नहीं ठेराएंगे त्यूकि ये वक्त किसी को गल immersionे को खड़े होने का देना है जाये और सिस्टम को दुरुस्त किया जाये ताकि आगे इस तरह के हाथ से ना हो, मीडिया वाले हो या नेता हो, ये हफ्ते बर काउं काउं करेके चुप हो जाएंगे, लेकिन जिनों ने अपने बाप को खोया है, भाई को खोया है, बेटा खोया है, पती खोया है, या किसी और को खोया है, जिल्लत उनके लिए होगी, उ